तो यहां में पढ़ने वाले है आज इस क्रीट्रे असिस्ट्र में के बारे तो सबसे पहले यह धे देख लेते हैं क्यों ने फॉर्डला कि इत्वी सब्षटेण स Beauté dangकाना की सिस्ट्र होती है उनको अब करण निकाल निकाल सकते हैं वेस्ट में हमारे बॉड़ी में आते कहां से तो बड़ा सिंपल इस्टुएंट्स उनका पहला सोर्स तो खुद फुड ही है तो ऐसे तो फुड हमारे बड़ा इंपॉर्टेट है उससे में सारा न्यूट्रिशन मिलता है लेकिन जब हम कुछ खाते हैं इस्टुएंट्स तो बाद समझ सकते हैं कि उसमें बहुत सारी फालतों की चीजे भी होती है जो हमारे बॉड़ी के काम की नीए या फिर हामफुल भी हो सकती है तो उनको खा लिया है तो बाहर भी निकालना पड़ेगा इस्टुएंट्स आप वेस्ट मतवियर सेकेंड सोर्स जो है इस्टुएं तो इन सब में इन सब रियक्शन में कई ऐसे सब्सेंस बन जाते हैं जो कि हमारे बॉड़ी के लिए काम के नहीं है तो उनको भी बहार निकालने की जवरत पड़ती है आपको समझ में आई बात इस्टुएंट्स तो हम लिख सकते हैं कि नीड फो इस्क्रेटर सिस्टम क्या है पॉइंट अबर वन तो रिमूव वेस्ट मटरियस फॉम आउर बॉड़ी सच आज सम सॉल्स अन नाइट्रोजन कंपाउंट्स लाइक यूरिया एं यूरिक एसिड समझ में आ रही बात इस्टुएंट्स तो देखें कुछ सॉल्स को बहार निकालना होता है इस्टुएं यूरोजन कंपाउंट्स वेजरी हैंद एटो कि य bark यूरिया होते हैं नोसम दोधा दू है स्च इस्युनए बहुत इप बता दूंपाउंट्स असे बाढ़ें इंप्लांट्स के लिए प्लांट्स के लिए इसलिए इनका फटिलाइजर बनाने वाट यूरिस होता है समझ म of water in the body. Students, आपने देखा हुआ कि हम ज़्यादा पानी पी लेते हैं, कभी कम water पी लेते हैं, तो body में कोई न कोई ऐसा system होना चाहिए, जो amount of water को control कर सके. आपने देखा हुआ कि अगर हम ज़्यादा पानी पी लेते हैं, तो उस दिर हम बहुत ज़्यादा urine करते हैं. तो iscritary system ज आते हैं, और यह हमारे body में कहां पर होते हैं, वो आप यहाँ पर देख सकते हो, इसकी बात और डिटे में हम थोड़े दिर में करेंगे. पहले focus करते हैं इन organs का नाम का चाहिए, तो जो सबसे important organ है, इस credit system का students वो है ये, और इसका नाम है students kidney, और they are two in number, and you can see that is bean shaped, bean shaped, students जैस important होता है, अगर किसी आदमी की kidney खराब हो जाया, तो he may even die, now students एक चीज़ और आप देखें, कि यह जो दोनों kidneys है, वो different different height है बनाई गई है, तो यह diagram में कोई गलती नहीं है students, ऐसा ही होता है, दोनों का हीट थोड़ा अलग होता है body, अच्छा, अब इस students आप देखें, दोन अगरी ब्लैडर, यी जो है एक मस्कूलर स्टुर्चर होता है students, और यी एक्स्पांट और कॉंट्राक्ट कर सकता है, जैसा कि इस चाप्टर हम आगे देखें के, और फिर, तोड़्स एंद अफ दिस बैर लाग ब्लाय के स्टुर्चर देज थे स्मॉल ट्यूब लाइक अज में आपको बाद स्रेम्स अधार इस के अलाबवा है यह जो ब्लेट वेसल है जो ओक्सिजीनेट ब्लेट लेक्या रहा है किड़नी इसको एक्चिली ऑक्सिजिनेटेट ब्लड दे रहा है वो है एओटा आर्टरी उसके बारे में स्टुन्स हम अर्डी पढ़ चुके हैं सार्कुलेटर सिस्टम में अच्छा यह जो आपको दिख रहा है जो डी ऑक्सिजिनेटेट ब्लड किड़नी से लिजाने वाला स्टुन्स वह इंफेरियर वेना कावा समझ में आरी बात स्टुन्स इन सब के बारे में पहले सर्कुलेटर स्ने बहुत इटेन में देख चुके हैं और आप देख सकते हैं कि यह आटरी और यह जो वेन है स्टुन्स वह दो ब्रांचेज में डिवाइड हो जाती है बिकॉस सकते हैं for simplicity समझ में आई बात तो अब ध्यान देते हैं इस डाइगराम की तरफ और आप इसमें देखें कि यह जो पूरा का पूरा structure है वो कहां पर होता है तो आप देख सकते हैं स्टुन्स की वो abdomen में होता है ठीक है और स्टुन्स आपको यह भी समझ में आ रहा होगा कि य रहे तो अम यहां पर देखेंगे पूरा पूरा इस क्रेडी सिटम काम के से करता है तो उसके लिए आपको इस अयोटा आट्री पे ध्यान देनी की चलूवत है सुरिक क्या होता है कि यह जो ऑटा आट्री है वह दो प्रांचिज में डिवाइड हो के दोनों किदी में जाती फिर वो capillaries मिलके वेंस मनाती है और वही वेंज है वो रेनल वेंस से कम माइन होती है और फिर वेना कावा से कम माइन होती है तो भीफली आपको समझ मैं अंदर किड्नी के क्या स्ट्रक्चर होता है कि जो आटरी थी वो में डिवाइड हुई और फिर वह वेंस में मिल गए अब ध्यान देंगे इस आटरी से जो ब्लड आ रहा है इस्ट्रेंट्स वह ऑक्सिजिनेटेड ब्लड होता है उसमें बहुत सारा वेस्ट माटरियल भी होता है इसलिए इस ब्लड को डर्टी ब्लड भी बोलते है तो पूर बॉड़ी में हमारे घुमता है तो पूरे बॉड़ी में घुमते हुंते हो सारा वेस्ट मेटिकल करता है जो भी बॉड़ी के पार्ट से वेस्ट मेटिकल है वह ब्लड में डिजॉल्व हो जाता है तो वही ब्लड जो है वहां पर आया है तो धियान दे इस ब्लड में ऑक्स होता है तो you can understand कि क्या होता होगा क्योंकि respiratory system आपने पढ़ चुक तो क्या होता होगा आप ही पता है मुझे क्योंकि वह oxygenated blood है तो capillaries के थुरू oxygen diffuse होके kidney में आ जाता है और kidney में जो carbon dioxide produced हुआ है वह उस capillary में अंदर चल जाता है और आप समझ सकते हैं कि अब यह oxygenated blood जो है वह वह विना कावा के थुरू चला गया यहां से यह oxygen जो निकला और carbon dioxide जो अंदर गया वह तो कहानिया आपको समझ में आड़ी होगी वह सब aerobic respiration से related है हमने respiration पढ़ा था कि body में जो cells होते हैं वह aerobic respiration करते हैं तो यहाँ हमारे लिए जो काम की बात है वह कोई दूसरी है वह क्या है कि जो यह blood आया जब वह capillaries से पास होड़ा होता है तो उसे time उसका जो west material है वह भी diffuse होके बाहर आजाता है वह भी यहां से बाहर निकल जाता है ब्लट से separate हो जाता है और फिर यहां से जो ब्लट वेन के थुरू बहार निकलेगा आप समझ सकते हैं कि उसमें west material नहीं होगा तो वह blood कैसा है स्टुएंट जो यहां से निकलेगा वो clean blood है वो कैसा है clean blood है क्योंकि जो west material है वो यहां पर छोड़ दिया गया है I hope you understand this streets अब देखो आगे क्या होता है आगे कहानी बड़ा आसान है समझना आप समझ रहोंगे कि जो west material यहां पर blood ने छोड़ दिया है वो यूरेटर के थुरू इस pipe के थुरू urinary bladder में आ जाएगा इधर से भी वह होई होगा फिर यह जो urinary bladder है वो muscle का structure होता है मैंने आपको पहले बता है muscular structure होता है तो वह इस urine को store करता जाता है store करता जाता है जैसे जैसे यह store करता है इसका size बढ़ता जाता है यह bulge होता जाता है लेकिन जब यह काफी amount में store कर लेता है urine को तो हमें अर्ज आती है कि हम toilet जाते हैं यह यूरेथ्रा वहाँ पर ओपन होता है और जो यूरीन है बॉड़ी से बाहर आता है अच्छा मैं आपको एक और चीज यहां पर बताऊं कि यह जो यूरीनेरी ब्लैडर है वो नर्वस सिस्टम द्वारा कंट्रोल किया जाता है नर्वस सिस्टम के बारे हम दूसरे चार्ट में यहां पर क्योंकि नाओ यूर फुल नाओ इस टाइम टू पास यूरीन तो यह यूरीथ्रा ओपन होता है और यूरीन जो है बहां निकलता है तो इस्टम आप समझ सकते हैं कि यह जो यूरीनरी ब्लैडर है उसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है क्योंकि यूरीन को स्ट पानि समझ में आ गई होगी क्या होता है बड़ा सिंपल है blood जब capillaries से पास करता है तो west material को यहां पे छोड़ देता है और फिर यहां पे चला जाता है वह west material नीचे आके body से बहार निकलता है अच्छा अब हम यहां पर यह जो process है कि capillaries से west material बहां निकला उसको और डिटेल में स्टेडी करेंगे इस्टेट्स तो उसके लिए हमें किड्नी का इनर स्ट्रक्चर थोड़ा देखना पड़ेगा जो सिंप्लिफाइड फॉर्म में हमने यहां पर बनाया है तो अब ही किड्नी के अंदर क्या होता है कि जो आटरी है जो ऑक् सारे ब्रांचेज में डिवाइड हो गया होता है किड्नी के अंदर और दोनों किड्च्नी में एक ही सीन होता है समंझ में आड़ी बात अब जो मैं आ को बताने वाला हूं तुम इसको ध्यां देख सुनेंगे कि अंदर निफ्रोन नाम का स्ट्रट्चर होता है इस देख आवे बात करते हैं स्टुरेंट्स की उस निफ्रॉन में क्या हो रहा होता है वही में चीज है किड्नी के अंदर का तो जो आटरी है स्टुरेंट्स वह इस आटरी के जो एक ब्रांच है वह इस निफ्रॉन के अंदर जाता है और वहां पर वह में डिवाइट होता है drs जैसा कि मैं आपको यहाँ पर ही बताएगा तो दिफ डेस्ट के अंदर ही जो है ज्जो है जौाइन करके वेन के किसी ब्रांच से मिलती है आपको समझ में आधा यहां पर क्या होगि बलड जब यहाँ से निफरों के अंदर इन के लटीज से तो वेस्ट मट्रियल को यहां छोड जायेगा छोड़ जाये ौट manifest में पार में फोट गया है वह बाहर कैसे निकलेगा पॉनिस तो जो मैंने ब्राइटर केभी बहुत सारे प्रंचें यहोते हैं तो कोई ना प्रांच इस निफ्रॉन तख भी पहुंच रही होगी वो व्रांच जो इस वेस्ट मटिर, प्रॉं कलेक्ट कर ले की तो व्रों वेस्ट सब्सक्राइब और फिर नीचे जाएगा और बोड़ी से बाहर निकल पाएगा समझ में आई बाद स्ट्रेट्स और ये तो मैंने आपको एक निफ्रॉन की कहानी बताई वैसे बाकी जो निफ्रॉन है किड्नी में उनमें भी सेम टू सेम कहानी रिपीट हो रही होती है समझ मैं तो अभी हूं इस केड्रियों सिस्टम देख रहे थे फिर हम खीड्नी के अंदर हुशे अब क्या करने वाले कि इस निफरॉन के दर घूसके देखने वाले कि एक जख ली जो का पैलरी से वेस्ट में निकल रहा हो एकशाक्य लिए कैसे निकल रहा है बोड़ डिटेल में देखने माले है, so let me remove this and put this, तो यह आप देखें निफ्रॉन का magnified view बनाया है, मैंने green color में पूरा, और निफ्रॉन के basically दो parts होते हैं, एक तो इसमें यह cup like structure होता है, जिसको बोलते है Bowman's capsule, क्या बोलते हैं, Bowman's capsule, और दूसरा पार्ट है उसका यह tube like structure जो आप देसकते हैं, जिसको बोलते हैं tubule, तो basically nephron के अंदर यह दो basic structures होते हैं, अच्छा, अब मैंने आगों पता है था कि जो nephron है, उसके अंदर यह artery का एक branch आता है, फिर vein का भी एक branch यहां पे होता है, और urator का भी एक branch होता है, और इनों को मैंने red, blue और yellow तीन अला अलग colors में represent गिया था, तो वो भी अब यहां में बनाना पड़ेगा तो let me do that, तो strengths आप देख सकते हैं कि यह जो yellow में आपको दिख रहा है, that is a branch of urator जो finally urine लेके urator तक जाएगा, फिर आप यहां पर देखो, यह एक artery है, ठीक है, जैसे यहां पर यह artery आ रही थी, blood लेके, dirty blood लेके, वह यहां पर dirty blood लेके आ रही है, और यह vein है, जो clean blood लेके जाएगी, जैसा कि यहां पर hold आता है, समझ में आ रही बात, ठीक है, अब देखो, मैं आपको पूरा बताता हूँ, कहानी क्या होता है, अब यह यह जो red में है, blood vessel, जो dirty blood लेके आ रही है, स्ट्रेंट, वो जो, वो जब यहां पर, इस बोमेंस capsule तक पहुंसती है, तो बहुत सारी capillaries में divide हो जाती है, और वापस से वो capillaries मिलके ऐसे यहां से निकलते है, और फिर आप देखो, वापस से वो tubule के round जब जाती है, तो फिर से capillaries में divide होती है, और इस बार यह capillaries मिलके जो है, वो vein बनाते है, ठीक है, स्ट्रेंट, अच्छा, यहां पर ध्यान देंगे कि यह जो capillaries यहां पर बनी, इनका specific नाम है, स्ट्रेंट, that is, glomerulus, क्या नाम है स्ट्रेंट, ग्लोमेरियूलस, वर्ट पर ध्यान देंगे, और ग्लोमेरियूलस जो है, वो एक singular word है, उसका plural होता है, ग्लोमेरियूली, अगर एक से ज्यादा ग्लोमेरियूलस की बात कर रहे है, तो इसको बोलेंगे, ग्लोमेरियूली, ठीक है स्ट्रेंट, अब देखो, यहां पर क्या होता है, कि यह dirty blood, जब इन capillaries से cross कर रहा होता है, म क्योंकि वो cells, क्योंकि वो pores छोटे होते हैं, तो blood के बड़े molecules बहार नहीं आते हैं, फिर छोटे molecules बहार आते हैं, जैसे red blood cell होता है, red blood cell या white blood cells, इनके cells थोड़ी बड़े होते हैं, तो वो बहार नहीं आ पाते हैं, तो वो तो आगे चले जाते हैं, लेकिन जो छोटे molecules से व बहुत बहुत नहीं होता है और इसको बोलता है फिल्ट्रेट एक क्या होते लिए लगड़ा होगा कि जो फिल्ट्रेट है वो ही हमारा यूरीन है ऐसा नहीं एकडिस पूलर को बताता हूं इस फिल्ट्रेट में क्या क्या ही इस फिल्ट्रेट में होता है ग्लु कोस इसमें होता है आमीनो एकिद इसमें होता है कुछ सॉल्ट qa inqu water यूरिया ऐसे करके बहुत सरे सबस्तेंसे जोते अच्छा आप मुझे बताओ क्या यह सारे सबस्टैंस आपको वेस्ट सबस्टैंस लग रहे हैं नहीं इस्ट्रुएंट जैसे देखो यूडिया जो है वो तो वेस्ट सबस्टैंस है उसको बॉड़ी से बहार निकालने की जरूरत है लेकिन ग्लुकोज और आमीनो असे जो है वेस्टैंस नहीं है वो तो हमने पहले पड़ा है वो तो हमारे बॉड़ी के लिए बहुत काम पर होते हैं उनको बॉड़ी से बहार निकालने की जरूरत नहीं है इंफरक्ट सॉल्ट और वाटर की बात करें तो कुछ सॉल्ट और वाटर ऐसे हो सकते हैं जिनको बॉड़ी स नहीं चाहते हैं समझ में आ रही है this is a very important point अच्छा अब देखते हैं आगे क्या होता है अब यह जो फिल्ट्रेट है तो वापस में वापस से blood के capillaries में जाने लगती है तो ग्लुको जो है वह टिब्यूल के filtrate से निकलके capillary के blood में जाने लगता है वही kाम amino acid के साथ भी होता है और कुछ water of sals भी वापस blood में मिल जाते हैं जोट से समझ में अज और यह जो process है काम की चीजों का वापस ब्लेड में जाने का उसको बोलते हैं क्या री अब्जोप्शिं क्या बोलते हैं जिया वापस ब्लेड में सभी है सब्जम्द आप समझ गया होंगे कि कि जब तक filtrate यहां तक पहुचेगा काम की चीज़े इसमें से निकाली जा चुकी है तो इसमें अब सिर्वेस्ट प्रॉडक्ट ही बचा है जो कि है यूरिया और कुछ वाटर और सॉल्ट या अधर वेस्ट मेटरियल जिसका नाम मैं यहां पर नहीं लिखा है तो वहीं इसमें बच्चावा होगा ठीक है तो वह हमारा यूरियन इस्ट्रेंट चो यूरेटर के ब्रांच में जाएगा और फाइनली यूरेटर के होते बाहर निकलेगा बॉली से यहां पर टुब्यूर में सिर्फ यूरीन यानि फालतू की चीज़े बसती है जो यूरेटर के किसी ब्रांच में चली जाती है समझ मारी बाद है और यहां से जो ब्लड अब निकल रहा है उससे सारी गंदगी निकल चुकी है इस क्लीन ब्लड इस्ट्रेंट आई होब यू करता है वो मैंने आगों बताया एम शूर को बड़ा मजा आया होगा समझ में आया होगा और कोई डाउट है तो वीडियो को रिवाइन करके देखें स्ट्रेंट्स